नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आई होप आप सब मजे में ही होंगे। दोस्तों आज की ये वाली वीडियो काफी ज्यादा धमाकेदार होने वाली है बिकॉज आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को एक ऐसा स्टॉक बताने जा रहा हूं जो कि फंडामेंटली काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग है एंड इस स्टॉक ने यहाँ पे 250 परसेंट, ढाई सौ परसेंट का dividend अनाउंस किया है। जी हाँ दोस्तों, पूरे ढाई सौ परसेंट का dividend अनाउंस किया है स्टॉक ने एंड आज की इस वीडियो के अंदर आपको इसी स्टॉक्स की काफी ज्यादा डिटेल्स दूंगा, जैसे कि हम बात करेंगे स्टॉक्स के fundamentals, financials, share holding patterns and other चीजों के बारे में एंड साथ ही साथ मैं बताऊंगा dividend की यहाँ पे जो एक्स डेट होने वाली है वो क्या होने वाली है। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप इस वीडियो को एंड तक देखना एंड कहीं भी स्किप मत करना बिकॉज अगर आप इस वीडियो को कहीं भी स्किप कर दोगे तो आप इसी स्टॉक के बारे में काफी ज्यादा इन्फॉर्मेशन मिस कर जाओगे, जो कि पर्सनली मैं नहीं चाहता आप कोई भी इन्फॉर्मेशन मिस करो, इसलिए इस वीडियो को एंड तक देखना एंड कहीं पे भी स्किप मत करना। चलिए दोस्तों अभी के अभी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बताता हूं कौन सा है ये इस फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक जिसने अभी धमाकेदार 250 परसेंट पूरे ढाई सौ परसेंट का dividend अनाउंस किया है। दोस्तों इस स्टॉक का नाम बता देने से पहले मैं आप लोगों को इसके कुछ और डिटेल्स के बारे में बता देता हूं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे बात कर लेते हैं स्टॉक के पास्ट रिटर्न्स की। तो अभी जब ये मैं वीडियो में रिकॉर्ड कर रहा हूँ, ये स्टॉक अभी अभी ओपन हुआ है मार्केट एंड ये स्टॉक 1.14% अप में ओपन हुआ है। एंड बात करें अगर हम यहाँ पे पास्ट टू इयर्स की, तो अगस्त 2020 से लेकर अगस्त 2022 तक टू इयर्स के अंदर स्टॉक ने अप्रॉक्सीमेटली 313% के रिटर्न्स दिखाए हैं। एंड अभी जो करंट स्टॉक प्राइस चल रहा है वो 394.9 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। तो स्टॉक ने लास्ट टू ईयर्स के अंदर काफी अच्छे रिटर्न्स दिखाए हैं बिकॉज 313% काफी ज्यादा हाई रिटर्न्स होते हैं। बात करें अब स्टॉक की परफॉर्मेंस की, तो जो 52 वीक लो है स्टॉक का वो है 285.2 रुपीस एंड जो 52 वीक हाई है वो यहाँ पे है 573.75 रुपीस का। तो जो स्टॉक का करंट प्राइस है अभी वो मिडल में ही है, बट थोड़ा सा अपने 52 वीक लो की तरफ है, जो कि एक अच्छा बाइंग पॉइंट हो सकता है यहाँ पे स्टॉक के लिए। चलिए बात कर लेते हैं अब इस स्टॉक के फंडामेंटल्स की। तो सबसे पहले हम इस कंपनी के मार्केट कैपिटलाइजेशन की बात करते हैं। तो जो मार्केट कैप है इस कंपनी का वो है 919 करोड़ का, जो कि इसे एक स्मॉल कैप कंपनी बनाता है। बात करें पीई रेशियो की, तो पीई रेशियो 30 के नीचे अच्छा माना जाता है एंड जीरो के जितना पास हो उतना अच्छा माना जाता है। तो जो इस कंपनी का पीई रेशियो है, जो इस स्टॉक का पीई रेशियो है वो यहाँ पे 3.28 का है। तो पीई रेशियो काफी ज्यादा कम है, जो कि काफी अच्छी बात है। पीबी रेशियो की बात करें तो 0.89 का है। इंडस्ट्री पी यहाँ पे 48.91 का है। डेट टू इक्विटी रेशियो 1 के नीचे अच्छा माना जाता है एंड जीरो के जितना पास हो उतना अच्छा माना जाता है। इस कंपनी का डेट टू इक्विटी रेशियो 1.07 है। तो डेट टू इक्विटी रेशियो थोड़ा सा ज्यादा है, जो कि 1 के नीचे होना चाहिए था। अगर नीचे होता तो काफी अच्छा होता। अब बात करते हैं आरओई की, तो आरओई जो है 26.95 की है। एवरेजली आरओई हमें 12 से 15% के अंदर देखने को मिलती है, लेकिन ये आरओई काफी ज्यादा अच्छी है 26.95 की। ईपीएस की बात करें तो इस कंपनी की जो ईपीएस है 119.18 की है। dividend यील्ड यहाँ पे 6.4% का है। कंपनी dividend दे रही है एक्टिवली, जो कि काफी अच्छी बात है। बुक वैल्यू की बात करें तो 439.67 रुपीस की है एंड बात करें फेस वैल्यू की तो 10 रुपीस की है। अब बात करते हैं इस कंपनी के फाइनेंशियल्स की। सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पे रेवेन्यू की ईयर ऑन ईयर बेसिस पे 2018 से लेकर 2022 तक के रेवेन्यू की बात करते हैं सबसे पहले। तो 2018 के अंदर जो रेवेन्यू था कंपनी का वो था 2943 करोड़ एंड उसके बाद 2019 के अंदर ये बढ़ के हो गया था 2962 करोड़ एंड उसके बाद जब कोविड आया था 2020 एंड 21 में, उस साल उन दोनों सालों में जो रेवेन्यू है वो काफ़ी ज़्यादा इंपैक्ट हुआ था एंड घट के हो गया था 2021 में 2326 करोड़। बट 2022 के अंदर कंपनी ने काफ़ी अच्छे से रिकवर किया है अपने रेवेन्यू को एंड जो करंट रेवेन्यू है 3817 करोड़ के ऊपर में है, तो जो कि काफ़ी अच्छी बात है, रेवेन्यू काफ़ी अच्छे से बढ़ता आ रहा है। बात करें प्रॉफिट की तो कंपनी 2018 में प्रॉफिटेबिलिटी में थी 21 करोड़ के, 2019-20 में यहाँ पे लॉस मेकिंग में थी, 2019 में 38 करोड़ के लॉस में थी, 2020 के अंदर में 13 करोड़ के लॉस में थी एंड 2021 में वापस प्रॉफिटेबिलिटी में आई 21 करोड़ के एंड करंट ईयर में 2022 में रेवेन्यू के साथ साथ प्रॉफिट भी बढ़ा है, प्रॉफिट हो गया यहाँ पे 246 करोड़, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। नेटवर्थ की बात करें इस कंपनी की तो नेटवर्थ भी एकदम रेवेन्यू की तरह ही काम कर रही है। 2018 में काफ़ी ज़्यादा थी, 2019, 20, 21 तक यहाँ पे घटती रही थी, बट 21 से ही यहाँ पे रिकवरी चालू करी थी, जहाँ पे 2018 में जो नेटवर्थ थी 982 करोड़ की थी, वहीं घट के ही हो गई थी 2020 में 737 करोड़ पे, बट वापस से 2022 के अंदर में जो नेटवर्थ है 1035 करोड़ अपने ऑल टाइम हाई पे आ चुकी है। तो अगर बात करें टोटल फाइनेंशियल्स की, revenue, profit and net worth को जोड़ के, तो टोटल ओवरऑल जो फाइनेंशियल्स है काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है कंपनी के। अब बात करते हैं इस कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की। सबसे पहले हम बात करेंगे जून 2021 के शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की एंड उसे कंपेयर करेंगे उसके बाद में जून 2022 से। तो जून 2021 में प्रमोटर्स के पास यहाँ पे 53.16% स्टेक था कंपनी के अंदर, रिटेल इन्वेस्टर्स के पास में 46.31%, फॉरेन इंस्टीट्यूशंस के पास यहाँ पे 0.38% की होल्डिंग्स थी, अदर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस के पास 0.14% एंड म्यूचुअल फंड हाउसेस के पास 0.01% की होल्डिंग थी। अब इसे कंपेयर करते हैं हम जून 2022 से, तो जो प्रमोटर्स की करंट होल्डिंग है 53.16% की ही है, तो एक साल पहले भी इतनी थी, तो सेम ही होल्डिंग है प्रमोटर्स की। अब बात करते हैं रिटेल इन्वेस्टर्स की, तो जो रिटेल इन्वेस्टर्स की करंट होल्डिंग है 43.82% की है एंड रिटेल इन्वेस्टर्स ने यहाँ पे अप्रॉक्सीमेटली 3.5% की सेलिंग करी है, जो कि यहाँ पे सॉरी 3.5 नहीं 2.5% की सेलिंग करी है। एंड बात करें अब हम फॉरेन इंस्टीट्यूशंस की, तो जो फॉरेन इंस्टीट्यूशंस की होल्डिंग है यहाँ पे 2.87% हो चुकी है एंड फॉरेन इंस्टीट्यूशंस ने अप्रॉक्सीमेटली यहाँ पे 2.5% की बाइंग करी है। तो जो सेलिंग यहाँ पे रिटेल इन्वेस्टर्स ने करी थी वही बाइंग यहाँ पे फॉरेन इंस्टीट्यूशंस ने कर ली, मतलब रिटेल इन्वेस्टर्स ने जो स्टेक यहाँ पे सेल किया वही फॉरेन इंस्टीट्यूशंस ने बाय कर लिया, जो कि काफ़ी अच्छी बात है बिकॉज जब भी फॉरेन इंस्टीट्यूशंस किसी भी कंपनी के अंदर एंट्री बनाती है वो उसका फ्यूचर काफ़ी अच्छे से प्रेडिक्ट करने के बाद ही एंट्री लेती है एंड एक कंपनी के लिए फॉरेन इंस्टीट्यूशंस की इन्वेस्टमेंट आना, इनफ्लोज आना काफ़ी पॉजिटिव न्यूज़ होती है। तो अदर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस की बात करें तो सेम है, 0.14% स्टेक है एंड म्यूचुअल फंड हाउसेस का भी जो स्टेक है वो 0.01% सेम ही है। और ओवरऑल अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की हम बात करें तो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग है share holding patterns and overall तो सारी चीज़ें काफ़ी अच्छी हैं कंपनी की।
अब बात कर लेते हैं स्टॉक के नाम की। तो जो स्टॉक का नाम है R S W M limited, N S E code है इस कंपनी का R S W M. And अब बात करते हैं अनाउंसमेंट की, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कंपनी ने dividend अनाउंस किया है। ऑफिशियल लेटर आपके सामने है कंपनी की तरफ से जो आया है। जो यहाँ पे वैल्यू रहने वाली है dividend की वो टू हंड्रेड एंड फिफ्टी परसेंटेज में होने वाली है। एंड जो यहाँ पे रुपीज़ में वैल्यू की बात करें तो ट्वेंटी फाइव रुपीज़ की होने वाली है, जो कि फेस वैल्यू से कैलकुलेट करके ट्वेंटी फाइव रुपीज़ होता है। तो जो फेस वैल्यू का टू हंड्रेड फिफ्टी परसेंट है वो एक्चुअल में ट्वेंटी फाइव रुपीज़ है। तो पर स्टॉक का आपको ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का dividend यहाँ पे मिलेगा। एंड जो एक्स डेट होने वाली है इस dividend की वो होने वाली है ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अगस्त की। dividend टाइप यहाँ पे फाइनल है, तो अगर आपको इस स्टॉक को dividend बेनिफिट्स के लिए परचेस करना है तो ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अगस्त यानी कि एक्स डेट से पहले पहले परचेस कर लीजिएगा, तभी आपको यहाँ पे dividend का बेनिफिट मिलेगा। दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा वीडियो को जरूर से लाइक कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, बिकॉज फिनो मीडिया के अंदर आपको stock market से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.